मैं प्रफुल्ल पांडे आप सभी का स्वागत कर रहा हूँ। फिलहाल gopalganj जिले के हथुआ पंचायती चुनाव को लेकर काफ़ी गर्म माहौल देखने को मिला और फिलहाल हॉट सीट भी माना जा रहा है हथुआ को। तो वहीं आज मुकेश पांडे और जेपी यादव, और मुकेश पांडे और जेपी यादव के बारे में आपको बता दें, जो ट्रिपल मर्डर केस के में जो जेपी यादव के घर पे हुआ था, जिसपे आरोपित हैं मुकेश पांडे, जिस जिसके आरोप लगे हैं उन पे, उनके चाचा पे, चाचा उनके अमरेंद्र अमरेंद्र पांडे, पप्पू पांडे जी और उनके पिताजी सतीश पांडे, जो कि सतीश पांडे और मुकेश पांडे अभी जेल में हैं और बाहुबलियों की तरह ही आके मुकेश पांडे ने नॉमिनेशन किया। फिर नॉमिनेशन के बाद अभी जेपी यादव ने भी काफ़ी चहल पहल मचाई हुई है और वहीं आज क्षेत्र संख्या 18 में आज देखने को मिलेगा जेपी यादव और मुकेश पांडे के बारे में आखिर क्या होगा, क्या क्या नतीजा निकलेगा, मुकेश पांडे या फिर जेपी यादव। वहीं मुकेश पांडे ने भी कुछ व्यू चेंज किया है, तो वहीं मुकेश पांडे की भी छवि काफ़ी अच्छी है, युवाओं में काफ़ी जोश देखने को मिला है, काफ़ी युवा कनेक्टेड उनसे रहे हैं, सोशल मीडिया पे काफ़ी एक्टिव रहे हैं। अब होना क्या है, उन आ, उन लोगों के भाग्य का फैसला आज आने वाला है। वहीं जिगना से बात करें तो जिगना से बात करें, कुख्यात विकास विकास सिंह की माँ जो हैं वो पंचायती चुनाव में इस बार हैं, वहाँ से वो मुखिया प्रत्याशी हैं। देखते हैं विकास सिंह जो कि अपराध की दुनिया में gopalganj के लिए काफ़ी बड़ा नाम है, काफ़ी मर्डर केसेस उनके हैं, का लूटपाट वाली घटनाओं के काफ़ी केसेस उन, उनमें शुमार है और होना क्या है वो आज पता चलेगा। वहीं बात करें, कुछ दिन पहले उमेश शाही गोलीकांड की बात आई थी, उमेश शाही को गोली लगी थी। वहीं इंजाम किस पे लगा था तो प, उसी पंचायत के एक युवक पे इंजाम लगा था, जो कि वो भी मुखिया प्रत्याशी है, उन्हीं पे वो इंजाम लगा था कि उन्होंने ही गोलीकांड कराया, जबकि उनका एक वायरल वीडियो हुआ था। उस वायरल वीडियो में उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि नहीं, हम नहीं कराए हैं, क्योंकि उस दौरान हम कहीं और थे। और फिलहाल बात किया जाए तो उसी सीट पे शांता शाही हैं, शांता शाही उसी सीट पे हैं, तो वहाँ का भी जो हालात है काफ़ी पेचीदा देखने को मिल रहा है। एक तरफ उमेश शाही, एक तरफ शांता शाही, एक ही सीट पे उमेश शाही अपनी बहन को लड़ा रहे हैं, तो वहीं शांता शाही उसी सीट पे है और कौन लीड करेगा, इन सब का भाग्य का फैसला आज आने वाला है। और ख़ासकर मुकेश पांडे और जेपी यादव के ऊपर सबकी नज़र बनी हुई है, चूँकि मुकेश पांडे अमरेंद्र पांडे, पप्पू पांडे, जेडीयू विधायक अमरेंद्र पांडे और पप्पू पांडे के भतीजे हैं मुकेश पांडे, और सतीश पांडे, बाहुबली सतीश पांडे के बेटे हैं मुकेश पांडे, तो सबकी नज़र उन पर बनी रहेगी। तो पूरा अपडेट के साथ हम हमारे साथ आप बने रहें, अपडेट आपको टाइम टू टाइम देते रहेंगे। तो इसी के साथ।